हाँ तो दोस्तों कैसे हो आप सभी, आशा करता हूँ कि एकदम मस्त होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये जो हमारा 9 वाट के एमसीपीसीबी होता है, इसको जलाने के लिए हम घर पर ही कैसे एक driver circuit बना सकते हैं। दोस्तों ये जो driver circuit आप लोग देख रहे हैं, ये हमारा एलईडी बल्ब के साथ कंपनी ने बना के देता है। और दोस्तों अगर आपके पास ये driver circuit नहीं है या फिर ये driver circuit आपका बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है तो आप टेंशन मत लीजिए, मैं इस वीडियो में ये driver circuit बनाना सिखाऊंगा और जो driver circuit मैंने इस वीडियो में बनाकर दिखाऊंगा उसी से ही ये एमसीपीसीबी को भी जला के दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों बिना देर के आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये 9 वाट का driver circuit बनाने के लिए आपको सबसे पहले इस प्रकार के एक नॉन पोलर कैपेसिटर चाहिए। दोस्तों ये जो इसमें दो लेग देख रहे हैं, ये दोनों लेग में कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है, इसीलिए इसको नॉन पोलर कैपेसिटर बोला जाता है। और दोस्तों इसका जो वैल्यू आप लोग देख सकते हो एक सौ पाँच जे चार सौ वोल्ट, तो इसी वैल्यू का ही एक नॉन पोलर कैपेसिटर चाहिए। और दोस्तों ये आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर मिल जाएगा या फिर कोई भी जो हमारा चार्जिंग टॉर्च आता है उसका भी जो सर्किट होता है उसमें आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो इसी वैल्यू का ही आपको एक पीएफ कैपेसिटर चाहिए। तो इसको मैंने यहाँ पर लगा लेता हूँ और इसको बहुत सारे लोग पीएफ भी बोलते हैं क्योंकि इसका जो वैल्यू होता है वो हमारा पिको फैराडे में होता है। तो इसी प्रकार से लगा लेने के बाद आपको एक रजिस्टर चाहिए, जो कि आप लोग वीडियो में देख सकते हो। ये हमारा 560 किलो ओम और क्वार्टर वाट का एक रजिस्टर है। अगर आपके पास इस वैल्यू का नहीं है तो आप यहाँ पर 470 किलो ओम क्वार्टर वाट का रजिस्टर भी ले सकते हो। दोस्तों ये रजिस्टर में भी हमारा दो लेग होता है और ये दोनों लेग में हमारा कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है। तो ये रजिस्टर की जो दो लेग देख रहे हैं, इसको हम ये कैपेसिटर की जो दोनों लेग है इसके साथ कुछ इस प्रकार के रख के यहाँ पर हम सोल्डरिंग कर लेते हैं। और दोस्तों इसके बाद आपको one N four double zero seven number की चार डायोड चाहिए। और ये जो डायोड होते हैं दोस्तों इसमें हमारा दो भाग दिया जाता है, जैसे कि यहाँ पर वीडियो में देख सकते हो। एक सिल्वर कलर का छोटा सा भाग होता है जो कि डायोड का नेगेटिव साइड होता है, जो कि ये वाला देख सकते हो। और ये जो ब्लैक कलर का बड़ा सा साइड होता है ये हमारा डायोड का पॉजिटिव साइड होता है, यानी कि ये प्लस होता है और ये माइनस होता है। तो दोस्तों इसी प्रकार से ये सभी डायोड में होता है। तो देखिए दोस्तों अभी मैंने ये दोनों डायोड की जो ब्लैक कलर की साइड है पॉजिटिव साइड, इनको मैंने एक साथ सोल्डरिंग कर लिया हूँ। और यहाँ पर ये दोनों डायोड की जो हमारा सिल्वर कलर की साइड है नेगेटिव साइड, इनको मैंने एक साथ सोल्डरिंग कर लिया हूँ। तो दोस्तों अभी हम यहाँ पर ये जो हमारा दोनों डायोड है इनको मैंने ये दोनों डायोड के ऊपर कुछ इस प्रकार से रख लेता हूँ। तो ऐसे ही दोस्तों मैंने यहाँ पर ये दोनों पॉइंट को सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो देखिए ये दोनों पॉइंट को मैंने सही तरीके से सोल्डरिंग कर लिया हूँ और ये चार डायोड मिलकर अभी हमारा ब्रिज रेक्टिफायर बन चुके हैं। और ये ब्रिज रेक्टिफायर का काम होता है एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में बदलना। तो अभी मैंने ये ब्रिज रेक्टिफायर को ले रहा हूँ। इसमें देखिए हमारा जो एक डायोड का ब्लैक वाला साइड और एक डायोड का जो सिल्वर वाला साइड है, ये जो पॉइंट देख रहे हैं इसको हम ये पीएफ कैपेसिटर का एक लेग के साथ सोल्डरिंग कर लेंगे। तो कुछ इस प्रकार से मैंने यहाँ पर इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। तो इसके बाद दोस्तों मैंने ये कैपेसिटर ले रहा हूँ, इसका वैल्यू आप लोग देख सकते हो हंड्रेड वोल्ट सिक्सटी एट माइक्रोफैराड है।
तो दोस्तों ये कैपेसिटर में जो ये माइनस वाला पट्टी देख रहे हैं, तो इस साइड का लेग हमारा माइनस है कैपेसिटर का, और ये जो वाला लेग आप लोग देख रहे हैं ये हमारा कैपेसिटर का प्लस है। तो ये जो कैपेसिटर का माइनस वाला लेग है इसको हम ये जो दोनों डायोड की ब्लैक कलर का साइड है, दोनों डायोड की ये पॉजिटिव साइड है, तो इसी के साथ ये कैपेसिटर का नेगेटिव जो लेग है इसको सोल्डरिंग करेंगे। और बाकी ये जो कैपेसिटर में आप लोग पॉजिटिव वाला लेग देख रहे हैं इसको हम ये दोनों डायोड की जो सिल्वर वाला साइड है, यानी कि ये दोनों डायोड की हमारा नेगेटिव है, तो इसी के साथ हम कैपेसिटर की पॉजिटिव को सोल्डरिंग करेंगे। तो कैपेसिटर को हम यहाँ पर उल्टा कनेक्शन करेंगे कुछ इस प्रकार से। तो मैंने यहाँ पर कैपेसिटर की दोनों लेग को मोड़ लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने दोनों लेग को मोड़ लिया हूँ। तो अभी मैंने ये कैपेसिटर को यहाँ पर सोल्डरिंग कर लेता हूँ जैसे आपको बताया हूँ। तो दोस्तों अभी मैंने ये 9 वाट का एम सी पी सी बी को ले रहा हूँ। तो देखिए इसका जो माइनस वाला पॉइंट है इसके साथ मैंने येलो कलर की वायर को सोल्डरिंग किया हूँ और इसका प्लस वाला पॉइंट पर मैंने रेड कलर की वायर को सोल्डरिंग किया हूँ। तो दोस्तों इसका जो माइनस वाला वायर है एम सी पी सी बी का, इसको हम ये दोनों डायोड की जो प्लस वाला साइड है इसके साथ सोल्डरिंग कर लेंगे। और दोस्तों ये जो हमारा एम सी पी सी बी का प्लस वाला पॉइंट के साथ ये रेड कलर का वायर सोल्डरिंग हुआ है, इसको हम ये दोनों डायोड की जो नेगेटिव देख रहे हैं इसी के साथ सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार से हम यहाँ पर एम सी पी सी बी के साथ ये हमारा जो driver circuit हमने बनाया है इसका कनेक्शन कर लेंगे। तो अभी हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी हमें सिर्फ ये जानना है कि ये जो हमारा driver circuit है इसमें हमें कहाँ पर 220 वोल्ट एसी का जो दो वायर होगा उसको देना है। तो देखिए दोस्तों ये जो हमारा कैपेसिटर का एक लेग हमारा किसी के साथ कनेक्शन नहीं हुआ है, सिर्फ एक रजिस्टर के साथ कनेक्शन है, इसी के साथ हम 220 वोल्ट एसी का एक वायर को दे देंगे। और उसके बाद दोस्तों देखिए ये जो हमारा एक डायोड का ब्लैक साइड और एक डायोड का सिल्वर वाला साइड ये पॉइंट है, इसी के साथ हम 220 वोल्ट एसी का दूसरा वायर को देंगे। तो ये एक पॉइंट और ये दूसरा पॉइंट, तो ये दोनों पॉइंट पर हम हमारा जो लाइन का वायर होगा उसको दे देंगे। तो दोस्तों ये जो दोनों वायर देख रहे हैं इसमें हमारा 220 वोल्ट एसी है। तो यहाँ पर मैंने जैसे आपको बताया था कि एक वायर को हमारा ये कैपेसिटर की एक लेग के साथ देना है और दूसरा वायर को ये दोनों डायोड की जो पॉइंट है यहाँ पर देना है। तो देखिए अभी हमारा ये एम सी पी सी भी जलने लगा है। तो इसी प्रकार से आप अपने घर पर ही बहुत ही कम रुपए में ये एलईडी बल्ब के लिए ड्राइवर बना सकते हो। और दोस्तों ये हमारा 9 वाट एम सी पी सी बी के लिए स्पेशली बहुत ही अच्छी तरीके से काम करता है। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर इसमें कोई भी आपको डाउट है, कोई भी चीज़ समझ में नहीं आया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।